नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। आज मैं आप लोगों को आयुष्मान कार्ड से अपना जो है बिल जो है कैसे क्लेम कर सकते हैं ऑनलाइन। अगर आज मेरी वीडियो अगर ध्यान से देख लोगे तो एकदम बेसिक से जानकारी दूंगा, जो कभी भी नहीं भरा रहेगा बंदा वो भी क्लेम अपना आसानी से कर सकता है। तो आइए चलते हैं सबसे पहले हम लोग वेबसाइट के ऊपर, PMJAY है वेबसाइट, उस पर जाएंगे और अपने जो है क्लेम को भरना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले जाना है, यहाँ पे देखो 3 डॉट है, 3 डॉट के ऊपर जाने के बाद डेस्कटॉप साइट कर लेना है। डेस्कटॉप साइट करने से आपको सब कुछ क्लियर होता है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है CAPF का, CAPF का होता है एक ऑप्शन, वहाँ पे जाएंगे, इसको CAPF पे कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे आएंगे, फोर्स ID select करेंगे। फोर्स ID में जो है अपना जो भी फोर्स नंबर है उसको हम डालेंगे। क्या करेंगे हम लोग, जैसे ही अपना हो जाएगा तो अपना डिपार्टमेंट्स को सेलेक्ट कर लेंगे। डिपार्टमेंट को सेलेक्ट करने के बाद आपको रजिस्टर मोबाइल के ऊपर एक OTP जाएगा। ये हो गया अपना OTP और लॉगिन कर लेंगे। भाई ध्यान से देखना, एकदम क्लियर होगा एकदम। तो हमको करना है किसका, अपना सेल्फ ही करना है। तो सेल्फ करना है तो यहाँ पे देखो भाई अपना आ रहा है फैमिली मेम्बर का नाम और क्या ये है। तो इसको हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले जाएंगे फैमिली मेम्बर के ऊपर, तो हमको सेल्फ करना है। तो सेल्फ में अपना नाम को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद कौन सा है हमको OPD claim करना है। एक OPD है, एक IPD। OPD का मतलब जो IPD में क्या है, एडमिट हो जाता है। OPD में क्या है, नॉर्मल सा आप इलाज करवा सकते हो। तो सेलेक्ट करके रेस क्लेम को आगे प्रोसेसिंग के लिए छोड़ देंगे। इसमें आ रहा है already claim rest card this number, फिर यहाँ पे ओके करेंगे। फिर उसके बाद अपना नाम देख लेंगे। ये बैंक डिटेल्स तो पूरा आपका दिया हुआ है। अब यहाँ पे आ गए हॉस्पिटल डिटेल में। हॉस्पिटल डिटेल में हम क्या करेंगे, सबसे पहले हॉस्पिटल किस स्टेट में है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। तो हम NCT Delhi में क्लेम कर रहे हैं तो इसको हम साउथ नहीं, इसको हम न्यू दिल्ली भी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद हॉस्पिटल में अदर को करेंगे। फिर उसके बाद हॉस्पिटल का नाम लिख लेते हैं, जैसे मेरा है Batra hospital and medical research centre.
तो ये हो गया अपना नाम। फिर उसके बाद इसमें हॉस्पिटल में इसमें क्या है, NABH ही करेंगे, इसको हम NABH ही सेलेक्ट रहने देंगे। फिर उसके बाद हम जाएंगे डायग्नोस्टिक के ऊपर। ऑप्शन में क्या करना है, जैसे इसमें इस वाले ऑप्शन में जो भी आपने कोई टेस्ट किया हो तो उस टेस्ट को हमको क्या करना है, इसमें दिखाना पड़ेगा। तो बिल नंबर डालेंगे। ये तो हमारे केस में कोई भी टेस्ट अभी नहीं हुआ है तो हम डायरेक्ट चलते हैं नीचे की ओर। फिर उसके बाद हम आगे फार्मेसी चार्ज होगा उसका बिल नंबर डाल देंगे, इसमें बिल ऑफ टाइप डाल देंगे और इसमें मेडिसिन ब्रांड और क्वांटिटी कितनी है टोटल अमाउंट कर लेंगे। तो इसमें सब कर लेंगे। इसमें हमारे केस में कोई भी मेडिसिन का यूज नहीं हुआ है तो इसलिए हम लोग चलते हैं सीधा अपने अदर्स वाले ऑप्शन के ऊपर। तो जो डॉक्टर को दिखा रखे हैं उसके जो है हम उसको क्लेम करेंगे। तो सबसे पहले बिल नंबर डालेंगे। तो बिल नंबर हमारा हो गया, इसको भर देता हूँ 2425 CA OP3 OP3 698 957957, ये मेरा बिल नंबर है। तो इसको हम भर लेंगे। इसमें बिल टाइप में अदर बिल टाइप कर देंगे। बिल का डेट क्या है तो 10/8 है, तो 10/8 है मतलब अगस्त के महीने में है, 10 तारीख 8 महीना, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, टाइप में अदर्स कर देंगे सेलेक्ट। डॉक्टर को दिखाया था हमको, हमने कॉन्सलेशन फी डाल देंगे या चार्ज डाल देंगे। और कितना क्वांटिटी है तो टोटल एक क्वांटिटी है तो इसको एक क्वांटिटी डाल देंगे। और कितना चार्ज लगा हुआ है तो 350 का चार्ज लगा हुआ है और इसको डाल करके ऐड अदर कर देंगे। ऐड अदर करने के बाद इसको ऊपर ले जाएंगे तो ऊपर देखिए आ रहा है सक्सेसफुली कर देंगे तो वही देखो एकदम नीचे आ जाएगा। यहाँ पे ये देखो 350 रुपये ऐड हो चुका है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, हम ऐड हो चुका है और एक और है हमारा, तो फिर हमने क्या करना है, दोबारा अदर चार्ज में जाना है। इस वाले ऑप्शन में जो अदर चार्ज है इसमें दोबारा जाना है और फिर हमको ऐड अदर करना है। हाँ, फिर उसके बाद हमको अदर चार्ज में जाने के बाद जो भी बिल नंबर है सेम वैसे ही करना है। फिर दूसरा बिल का है मेरा 2425 CA OP3 743373। फिर इसमें सेम रहने देंगे। बिल डेट है ये हमारा 27/9 का है, क्योंकि हमने एक जांच कराया था वो आयुष्मान के थ्रू करवाया था तो उसमें पैसे नहीं लगा था, तो इसका हम 27/9 का करेंगे, 27 सितंबर का। फिर इसके बाद इसको सेलेक्ट करेंगे अदर, अदर करने के बाद फिर इसका बाद क्या है, फिर इसका भी सेम है जो डॉक्टर को दिखाया था, कॉन्सलेशन चार्ज करके फिर क्वांटिटी डाल देंगे 1। फिर उसके बाद डालेंगे कितना पैसे लगा है टोटल, तो 350 लगा है। फिर ऐड अदर कर देंगे, फिर ऊपर जाएंगे, ये सक्सेसफुली हो गया। तो हमारा जो दोनों बिल है यहाँ पे शो करने लगेगा। ये लास्ट में देखना हमारा जो दोनों बिल है यहाँ पे शो होने लगा। ये 350 का दो अमाउंट हमारा ऐड हो चुका है। तो यहाँ तक सभी को मालूम हो गया होगा। फिर उसके बाद हमारा इलाज का डेट कब शुरू हुआ था, तो आज का डेट इसमें डाल देना है और उसके बाद टोटल अमाउंट्स हो गया। फिर इसके बाद हमको यहाँ पे जा कर के टिक मार लेना है और रिमार्क में लिख देना है ऑल मेडिकल डॉक्यूमेंट सबमिटेड। फिर यहाँ पे जाने के बाद इसको भी कर लेना है सेलेक्ट, फिर जा कर देना है, फिर ऐड अटैचमेंट के ऊपर कर देना है। फिर इसके बाद पूछ रहा है do want तो प्रोसेस, मतलब आगे का प्रोसेस जारी रखना चाहते हैं तो यस। यस करने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों ध्यान से क्या क्या सेलेक्ट करना है। तो ना है सबसे पहले आयुष्मान, ये देखो इसको आयुष्मान डालेंगे, रेफरल स्लिप डालेंगे, डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन डालेंगे और उसके बाद जो लास्ट में डॉक्यूमेंट होगा उसको यहाँ पे सबमिट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग चलेंगे क्या, आयुष्मान कार्ड अपलोड करेंगे। तो आयुष्मान कार्ड, और इसमें देखिए सबसे नीचे लिखा हुआ है जो भी फाइल अपलोड होगी वो है 2 MB से नीचे ही होनी चाहिए, 2 MB से कम होना चाहिए। तो 2 MB का कम करने के लिए ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या कर लेंगे, अपना जो एक और मोबाइल होगा घर में मान लो, उससे हम सिंपली क्लिक करके फ़ोटो खींच लेंगे और डायरेक्ट जिस मोबाइल से भर रहे हैं उसके ऊपर, जैसे हमने एक देखो ये मोबाइल है, इससे हम लोग फ़ोटो खींच रहे हैं।
फ़ोटो खींचने के बाद ये हमारे व्हाट्सएप पे आ जाएगा। इसको यहाँ से अपलोड कर देंगे। ये हो गया, आ गया, हम डाउनलोड हो गया। हम देखो हमारा आयुष्मान आ चुका है। इसको यहाँ पे आयुष्मान को सेलेक्ट कर लेंगे और इसको यस कर देंगे। यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद क्या होगा, ऐसे जो है क्रॉस का निशान आ जाता है, ठीक है। तो इस बात का हम ध्यान रखेंगे। अब हमको चाहिए रेफरल, जो है डॉक्टर का रेफ़र किया हुआ हमको चाहिए। रेफरल को यूज करने के लिए हमने क्या करना है, फिर वही सिंपल अपना व्हाट्सएप में जाना है और सीधा उसको खींचना है पिक्चर को और उसको सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद वो आ जाएगा यहाँ पे, इसको डाउनलोड कर लेना है। फिर यहाँ से रेफरल को अपलोड कर देंगे। ये आ गया हमारा, ये रेफरल आ गया, इसको सेलेक्ट कर लेंगे। ये सक्सेसफुली हो गया। फिर उसके बाद हमको चाहिए डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन। सिंपली दूसरे मोबाइल से मैं इसका पिक्चर ले रहा हूँ और उसके बाद अपने व्हाट्सएप पे सेंड कर रहा हूँ। व्हाट्सएप पे सेंड करने के बाद वो भी आ जाएगा, तो इसको डाउनलोड कर लेंगे फ़ोटो के ऊपर और ये अपना एल्बम में जाएंगे और यहाँ पे एक डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन है, इसको भी हम लोग, डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन आ गया इसमें। और जाने के बाद अपने गैलरी में जाएंगे। गैलरी में जाने के बाद अपना सेलेक्ट कर लेंगे, एक और अपलोड कर दिए चुका है। और उसके बाद सबसे लास्ट प्रोसेस आता है जो हमारा जो है बिल अमाउंट है, बिल का जो है बिल जो हमारा कितना बिल लगा है उसका हम लोग ये करेंगे। सिंपली एक एक पेज को आप क्लिक करते रहिए, अपलोड करते रहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। सबसे सिंपल तरीका है ये, ना किसी PDF बनाना है ना कुछ बनाना है, आराम से उसको करते रहिए। अदर में जाना है, अदर्स में जो भी जितने भी, अगर आपको कोई भी चीज़ नहीं समझ में आ रहा है तो अदर्स वाले में जितना भी बिल है उसको हम सबमिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको डाल ओके। फिर उसके बाद करेंगे दूसरा आ गया, अब दूसरे वाले का भी खींचना है, क्लिक करना है फ़ोटो को और उसको भी पहले डाउनलोड कर लेते हैं जा कर के सिंपली, जैसे सभी को किए हैं। फिर उसके बाद क्या करेंगे, फिर जाएंगे अदर चार्ज में, फिर इसके बाद अपना सेम जाएंगे फ़ोटो में, एल्बम में। फिर ये बिल है मेरा एक और 350 की, तो उसको हम कर लेंगे। इसमें आयुष्मान कार्ड अपलोड हुआ है, इसमें डॉक्टर का रेफरल अपलोड हुआ है, इसमें डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन अपलोड हुआ है और इसमें जो भी चार्ज वगैरह है वो अपलोड हो गया। अपलोड होने के बाद लास्ट में आता है ये यहाँ पे गो बैक और सबमिटेड, गो बैक और सबमिटेड का ऑप्शन आता है। तो इसके ऊपर जा कर के हमने क्या करना है, सिंपल जा कर के सबमिट कर देना है। सबमिट के बाद एग्री कर लेना है, एग्री करने के बाद ओके कर लेना है और ये हो गया आपका जो है क्लेम जो है ओके हो गया। इसको हमने क्या है स्क्रीनशॉट मार के रख लेना है। फिर ये क्लेम का जो है प्रोसेस क्या होगा, तो इसके बाद यहाँ पे जाएंगे सबसे और एक ट्रैक क्लेम के नाम पे आता है, इसको हम क्लिक करेंगे। और उसके बाद जो अभी हमने OPD भरा था 700 रुपये का, ये देखो लास्ट वाला ऑप्शन है, इसमें थर्ड नंबर होशियार सिंह, ये OPD इंडेट बत्रा हॉस्पिटल का है और ये 28/9 को आज भरे थे हम लोग और टोटल अमाउंट है ये 28/9 हो गया, टोटल अमाउंट 700 रुपया हो गया। ठीक है, तो ये है भाई भरने का तरीका, क्लेम को कैसे भरते हैं। और क्यूरी अगले वीडियो में क्या कैसे जो है क्यूरी आता है, कोई चीज़ लग करके आता है तो उसको हम लोग कैसे क्या है क्यूरी को मतलब कोई भी ऑब्जेक्शन लग के आता है मेडिकल में तो उसको हम लोग कैसे ठीक करते हैं अगले वीडियो में बताऊंगा। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा जहां तक मैं बिल्कुल बेसिक से बताया था। अगर किसी को अभी भी समस्या आ रही है तो मेरे कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट कर देना और उसका मैं जहां तक होगा संभव मदद करूंगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को एक बार लाइक, कमेंट और जो भी भाई इसको भर रहे हैं आयुष्मान से क्लेम, उसको इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि उनकी भी कुछ हेल्प हो जाए। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।